हाय एवरीवन, मैं हूं फ़िज़ा ख़ान और आप सभी का मेरे चैनल स्टडी विथ मी में स्वागत है। तो आज मैं फिर से आप लोगों के लिए एक न्यू स्टोरी लेकर आई हूं और ये स्टोरी भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, प्लस थोड़ी सैडी भी है। तो आइए इस स्टोरी का टाइटल देखते हैं। इस स्टोरी का टाइटल है एंड ऑफ आ डियर, यानी एक हिरन की अंत, यानी एक हिरन का अंत, उसका आखिर, एक हिरन का आखिर। Once a deer was grazing fresh grass in pleasure, यानी एक बार एक हिरन था, ग्रेजिंग यानी चर रहा था, चरना यानी घास जो घूर फिर कर जो भी जानवर खाता है तो उसे चरना बोलते हैं ना, तो उसे इंग्लिश में ग्रेजिंग बोलते हैं, यानी चर रहा था। फ्रेश ग्रास यानी ताज़ी घास चर रहा था। इन प्लेजर यानी खुशी में, प्लेजर का मतलब होता है खुशी, यानी खुशी में ताज़े घास वो चर रहा था एक हिरन। He could not see from one of his eyes right from his childhood, यानी वो सकता था, देखिए कुड यानी सकता था, नॉट यानी नहीं सकता था, देखना नहीं देख सकता था, from one of his eyes यानी उसके, उसके आँखों से, उसके एक आँख से नहीं देख सकता था। राइट फ्रॉम चाइल्डहुड यानी राइट ठीक से नहीं देख सकता था, राइट है तो यानी ठीक से एक आंख से वो नहीं देख सकता था। फ्रॉम हिज चाइल्डहुड यानी बचपन से, उसके बचपन से ही वो एक आंख से सही से देख नहीं सकता था। So with one eyes he was keeping a watch over his surrounding, यानी सो विथ वन आई यानी इसलिए एक आंख के साथ ही वॉज कीपिंग यानी वो रख रहा था, a watch over his surrounding यानी नज़र, वॉच यानी नज़र रख रहा था, ओवर हिज सराउंडिंग यानी उसके, उसके चारों ओर, उसके चारों तरफ वो नज़र रख रहा था।
ओवर यानी पूरे, यानी उसके पूरे चारों ओर वो नज़र रख रहा था।
मीनवाइल यानी उसी दौरान, he looked around and having found no danger यानी उसी दौरान ही लुक्ड उसने देखा, अराउंड यानी चारों तरफ,
And having found no danger
यानी है, हैविंग मतलब है, फाउंड यानी पाना या मिलना, नो डेंजर यानी नहीं, डेंजर यानी ख़तरा नहीं है, ख़तरा नहीं मिला उसे, उसे जो है उसने देखा कि उसे नहीं मिला, कोई भी ख़तरा नहीं मिला।
Began to graze fearlessly in the field यानी बिगन मतलब शुरू होना, बिगन का मतलब उसने शुरू किया, टू ग्रेज यानी चरना, यानी वो चरने लगा, फेयरलेसली यानी बेखौफ, बेखौफ यानी बिना डरे वो चरने लगा, यानी दोबारा से वो घास खाने लगा, इन द फील्ड यानी मैदान में या खेत में, खेत तो नहीं है यानी जंगल में जो कुछ मैदान होते हैं, तो यानी मैदान में बेखौफ वो चरने लगा। सडनली अचानक, a few hunters arrived in boat from the sea side यानी अचानक से, आ फ्यू हंटर्स यानी कुछ हंटर्स यानी शिकारी, कुछ शिकारी अराइव्ड यानी पहुँचे या आए, इन बोट्स यानी नाव में, नाव में आए, फ्रॉम द सी साइड यानी समंदर के किनारे से, समंदर के किनारे से नाव में कुछ शिकारी आए। They saw यानी उन्होंने देखा, द डियर यानी हिरन को देखा, ग्रेजिंग चरते हुए देखा, and attacked him with their arrows यानी और अटैक किया यानी हमला किया, हिम उस पर, विथ their arrows यानी उनके, देयर मतलब उनके, उनके एरो से उस पर हमला किया।
तीरों के साथ।
किस पर हमला किया? डियर पर यानी हिरन पर हमला किया। The deer was unable to escape यानी द डियर वॉज अनेबल यानी काम काबिल, अनेबल का मतलब होता है नाकाबिल, यानी वो नाकाबिल था, डियर जो है हिरन नाकाबिल था, योग्य, हिंदी में कहते हैं ना योग्य नहीं था यानी उस लायक नहीं था, टू एस्केप यानी बचने के लायक नहीं था। He was very badly injured by the hunters arrows यानी he was very badly injured यानी वो बहुत बहुत था, बैडली यानी बहुत बुरी तरीके से इंजर्ड हो गया था यानी ज़ख्मी हो गया था, बाय द हंटर्स एरोज यानी बाय यानी की तरफ से या के ज़रिए से, तो हंटर यानी शिकारी के तरफ से जो एरो आया था उसकी वजह से, तो हंटर्स एरोज यानी शिकारी के तीरों की वजह से वो बहुत बुरी तरीके से इंजर्ड हो गया था, जख्मी हो गया था। ही फेल वो गिरा, लाइफलेसली यानी बेजान होकर, लाइफलेसली का मतलब होता है बेजान, यानी बेजान होकर वो गिरा, ऑन द ग्राउंड यानी ज़मीन पर, ज़मीन पर बेजान होकर वो गिरा।
Before taking his last breath यानी पहले लेने से, यानी लेने के पहले, क्या लेने के पहले? His last breath यानी उसकी आखिरी सांस लेने से पहले, उसकी आखिरी सांस लेने से पहले ही सेड उसने कहा आई वॉज़ कीपिंग यानी मैं रख रहा था, मैं रख रहा था एन आइज़ यानी एक आँख से ऑन द जंगल यानी जंग, जंगल पर नज़र रख रहा था, एक आँख से वो नज़र रख रहा था जंगल पर। And death came from the sea और मौत आई फ्रॉम द सी यानी समंदर से समंदर से मौत आई, यानी वो सो, उसने सोचा भी नहीं था कि समंदर से उसकी मौत हो जाएगी, समंदर के किनारे वो वो समंदर के किनारे पे नज़र नहीं रख रहा था क्योंकि वो जान रहा था कि समंदर से आ, मेरी मौत नहीं होगी क्योंकि ना वो समंदर में जाएगा और ना ही समंदर से कोई भी मछली इतनी दूर आएगी इस तरह से या उसे खाएगा। इस तरह से जो है उसने सोचा कि मेरी मौत तो यहाँ से नहीं, भले जंगल से कोई भी जानवर आ सकता है, मुझ पर अटैक कर सकता है, इसलिए वो एक आँख से बेचारा सही से देख भी नहीं सकता था, लेकिन एक आँख से उसने जंगल पर नज़र रखी हुई थी कि ताकि उस पर कोई जानवर हमला ना कर सके। लेकिन इसलिए उसने कहा, मैंने एक आँख से नज़र रखा था जंगल पर, लेकिन मेरी मौत आई समंदर से। तो आइए इस स्टोरी का मोरल देखते हैं। का मोरल देखते हैं। इस स्टोरी का मोरल है one can not escape one's lot यानी वन कोई नहीं सकता बचना, यानी कोई भी नहीं बच सकता वंस लॉट यानी किसी की ज़्यादती से, यानी लॉट मतलब ज़्यादा, किसी की ज़्यादती से कोई भी नहीं बच सकता। एस्केप मतलब होता है बचना और वंस यानी कोई भी, कोई एक का नाम नहीं लिया गया है, वो चाहे इंसान हो या जानवर, कोई भी किसी की ज़्यादती से नहीं बच सकता। क्योंकि देखिए यहाँ एक तीर नहीं है, कई सारे तीर लग, कई सारे तीर लगी हुई है, इसलिए कोई ज़्यादा चीज़ से जो है वो नहीं बच सकता है। तो आई होप कि आप लोगों को ये स्टोरी पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। बाय।